Asalaam o alaikum wa rehmatullahi wa barakatoh. आपको Baba Loves Cooking में खुशामदीद है। आज हमारे बाबा हमारे लिए बड़ी ही मज़ेदार hunzai handi बना रहे हैं। हांडी हुंजा में बनती है कि नहीं ये तो हमें पता नहीं, मगर ये होती बहुत ही मज़ेदार है। आप इसे लाजमी एक बार तो ट्राई करेंगे, इंशाल्लाह रिग्रेट नहीं करेंगे। इसको बनाने के लिए आप एक टेबलस्पून भर के धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, टीस्पून जीरा पाउडर और दो टीस्पून नमक चाहिए। नमक और मिर्ची की मिकदार अपनी मर्जी से आप डाल सकते हैं। अब इन सब मसालों को दो कप दही में शामिल कर दें। फिर इसमें दो चुटकी सरसों का रंग भी शामिल कर दें और आखिर में एक स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करके इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अब 750 ग्राम बोनलेस चिकन के क्यूब्स की शक्ल में काट लें और इस दही के मिक्सचर में शामिल कर दें। बर्तन थोड़ा बड़ा ले लीजिएगा, हमने गलती से थोड़ा छोटा ले लिया है। अब चिकन को इस मिक्सचर में अच्छी तरीके से मिक्स करें और इसे एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दें। मैरिनेशन हमेशा फ्रिज में करा करें। इसके बाद हमें एक टेबलस्पून भर के कसूरी मेथी चाहिए, साथ ही साथ 200 ग्राम क्रीम के भी। हम यहाँ पे पैकेट क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं, हमें इसका रिजल्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। एक बड़ी शिमला मिर्च के चकोर पीसेस कर लीजिए और साथ ही साथ प्याज के भी, जैसे हम shashlik के लिए करते हैं। यहाँ पे हमने एक दरमियाने साइज की प्याज को फ्राई कर लिया है, साथ ही साथ छह अदद टमाटर भी काट लिए हैं और हमें तीन अदद हरी मिर्चें भी चाहिए। अब हमने थोड़ी सी प्याज गार्निशिंग के लिए करी है, बाकी को टमाटर और हरी मिर्चों के साथ पेस्ट बना लिया है। अब हमने एक पैन में आधा कप तेल शामिल किया और फिर इसमें मैरिनेट हुई हुई चिकन शामिल कर दी। अब चिकन को बगैर ढके इतनी देर पकाना है कि इसका सारा पानी खुश्क हो जाए और तेल छोड़ने लगे। इस सारे प्रोसेस को आप मिट्टी के बर्तन में भी कर सकते हैं, मगर हमें ये ज़्यादा कन्वीनियंट लग रहा था, इसलिए हमने एक कढ़ाई में बनाया। जब चिकन का पानी अच्छी तरीके से खुश्क हो जाए तो टमाटर वाला पेस्ट जो हमने बनाया था वो इसके अंदर शामिल कर दें। अब टमाटरों का पानी भी खुश्क होने दें। फिर इसमें सारे बताए हुए ड्राई मसाले शामिल कर दें। अब इन मसालों को मिक्सचर में मिक्स कर लें। अब इसके अंदर सारी की सारी क्रीम शामिल कर लें और इसको दोबारा से मिक्स कर लें।
अब इसको मीडियम आंच पे इतनी देर पकाएं कि कि थोड़ा थोड़ा तेज होने लगे। अगर आप इसको हांडी वाली प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं तो मिट्टी की हांडी में तीन टेबलस्पून मक्खन शामिल करें।
अब इस
इसमें कटी हुई प्याज और शिमला मिर्च भी शामिल कर दें।
चूल्हे
चूल्हे को मीडियम आंच पे रखते हुए अब इसके अंदर बनाया हुआ चिकन शामिल कर दें और सब्जियों के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। हमारी चिकन ऑलरेडी कुक्ड है। हमें वेजिटेबल्स को थोड़ा नरम करना है ताकि इनका टेस्ट और अरोमा चिकन के अंदर आ जाए। अब इसको बची हुई प्याज से गार्निश करें और इसके ऊपर लिड रख दें। अब इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम स्लो आंच पे पकने दें। ढक्कन उठा के देखें, इसके ऊपर थोड़ी तरी आ चुकी होगी। लीजिए, आपकी मज़ेदार hunzai handi तैयार है। इसे नान के साथ नोश फरमाएं और हमें दुआओं में याद रखें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बनाएं। देखने के लिए जज़ाकल्लाह खैर।